नमस्कार अदाव, मेरा नाम है सर्वत और आप देख रहे हैं दीला लंटॉप भई दिन भर इंटरनेट और सोशल मीडिया के तुरिया में बहुत कुछ हुआ है तो कुछ जरूरी चीजें, कुछ मज़ेदार चीजें जिन पर हो सकता है आपका ध्यान तबना गया हो उन्हें आप जान लीजे, पहली खबर, बिहार, यहां जल जीवन हर्याली, शराब बंदी और नशामुक्ती के पक्ष में और बाल विवा दहेच प्रता के खिलाफ हुमन चेन बनाई गई 38 जिलों के करीब 5 करोड लोगों ने इसमें हिस्सा लिया, इसके साथ साथ इस चेन में बच्चे भी शामिल हुए, लोगों ने ये चेन खरीब 18,000 किलोमीटर तक बनाई है खेर इस चेन में एक व्यक्ति की मौद भी हो गई, दरसल दरभंगा में एक अध्यापक इस चेन का सपोर्ट कर रहे थे, तब ही उनको हाड अटाक आया और उनकी मौद हो गई वहीं इसको लेकर राजनीती भी हुई, देजस्वी यादव ने सीम नितीश कुमार को घेल लिया, उन्होंने कहा कि प्रदेश अब बाण से जूज रहा था, तब अजाफ के लिए हेलिकॉप्टर उपलब्ध नहीं थे, लेकिन आज यूमन चेन की विडियो रिकॉर्डिं तर्भंगा के केवती में एक स्कूल टीचर की मौद भी हो गई, और ये सब घटनाए मोख्यमंतरी नितीश कुमार के एहनकार की वजांसे हुई है, रिपोर्ट्स की वो ताबिक, यूमन चेन को कवर करने के लिए बिहार सरकार ने 12 हेलिकॉप्टर हायर किये थे, लेकिन व दूसरी खबर है दिल्ली के शाहीन बाग से, CAA के विरोध में देश भर में प्रदर्शन जारी है, शाहीन बाग में कई हफतों से औरते CAA के खिलाफ विरोध कर रही है, हजारों लोगों का सहलाफ यहां देखने को मिल रहा है, 19 जनवरी को जाम्या उनिवर्सिटी गेट से शाहीन बाग के लिए एक कैनल लाइट मार्च हुआ, इस मार्च में औरते और बच्चे भी शामल थे, इस मार्च में कई लोग महात्मा गांधी, बियारं बेटकर, भगत सिंग, सुकदेव और राजगुरू के गेट अप में दिखे, यह प्रदर्शन कारी आजादी और CAA NCR पर हला बोल जैसे नारे लगा रहे थे, इस मार्च में सभी धर्मों के लोग शामल हुए, इसकी तस्वीर अब सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रही है, तीसरी खबर, सोशल मीडिया पर एक शादी खूब चर्चा में है, वजह है हिंदू जोड़े की मजज़त में रिपोर्ट के मताबिक रवेवार 19 जन्वरी को केरल के आला पुज़ा की एक मजज़त में हिंदू जोड़े की शादी करवाई गई, इस विवास मारों में दोनों समुदाए के लोग शामल हुए, केरल के सीम पिनराई विजहर ने भी फेस्बुक पर पोस्ट लिखकर मागी थी, धार में एकता की मिसाल पेश करते हुए, मस्ज़द कमिटी के लोगों ने अंजू की शादी का सारा खर्च उठाया, मस्ज़द कमिटी ने अंजू को सोने के 10 सिक्की और 2 लाख रुपे भी बतोर तोफा दिया, तक्रीबन हजार लोगों के खाने का भी इंतिज अब आते हैं चौती ख़बर की तरफ, महिंद्र ग्रूप के चैर्नमेन आनंद महिंद्रा सोचल मीडिया पर बड़े आक्टिव रहते हैं, कई बड़िया पोस्ट भी शेर करते रहते हैं, उन्हें इस जनवरी को उन्हों ने एक ट्वीट किया, अपने एक इंपलोई को ले ही करते हैं, सही बात है, जाते जाते ही मुंबई वालों के लिए एक अची ख़बर है, महाराश्य सरकार के पास एक प्रपोजल आया था, जिस सरकार ने कज़ाबंदी दे दी हैं, क्या था ये प्रपोजल? यही कि मुंबई शेहर में दुकानी और रेस्टरॉन सब सातों द जनवरी से 2400 घंटे खुले रह सकते हैं, मुंबई के बारे में शायद सही कहते हैं कि यह शेहर कभी भी नहीं सोता, अब आपको हमारी वीडियो कैसा लगा हमें कॉमें सेक्शन में जरूर बताईए, अगर यह वीडियो फेस्बुक पे देख रहे हैं तो प्लीज हमारे फे झाल